तरी दस हजार में भी मिल रही है और बकरी के 40,000 क्यों मांग रहे हो हम कोई बकरी के पिछे के टूटे हुआ है एक्सल टूटा हुआ है सब को खोज में भरती जब करता है न सब उसके घुटने देखते हैं कि फाइरिंग घुटनों से थोड़ी होती है लेकिन घुटने जब पिपाड के एरिया में घुम रहा हूं तो आज मैं पांचारामजी चोदरी के पास हूँ जो ओसु गोट फारम के ओनर हैं तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि जो नए बकरी पालने शुरू करते हैं बकरी फारम उनको किस परकार की बकरी से सुरू करना चाहिए जब हम बक बकरी में इसके अलावा भी कम से कम और 15 को एल्टी और होती हैं तो वही आज हमें पांचारामजी से जानेंगे नमस्कार जी नमस्ते वाइसाब स्वागत है आपका अमारे फार्म पर और उन बंदू का जो अपना वीडियो देख रहे हैं आज हमें इस वीडियो में बात कर करते हैं उनको किस परकार की बकरी से सुरू करना चाहिए लोग बाग आते हैं बख्रिया से लेक्ट करने के लिए तो सबसे पहले तो वह सब से शस्ती जो बगरी होती है उनका सब्सक्राइब करते हैं कि बख्री 10,000 में भी मिल रहे हैं बख्री के 40,000 क्यों मांग रहे हो हम कोई बख्री के 30 से 40,000 रुप्य मांग लेते हैं तो वह हमें अंदर इंदर गालियां देते हैं और जाने के बाद मेसेज में भी कुछ बोलता है कि यार तुमने 40-30,000 मांगे मैंने 30,000 में तीन ली हमारे पास भी वह तीन होती है लेकिन वह हम कट्टू वालों को बेज देत अब इनकी शरीर के बना उड़ देखो तो यह अस्तिपंजर डिले हैं के कमर से जुग गई अब इसको चला होगे तो इसका बेरिंग पिछे के टूटे होगा है एक्सल टूटा होगा है सब को फैल है यह बकरी कभी ब्याक के बला नहीं कर सकती बच्चे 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 अब इसमें कमजोर में कमजोर ही आएंगे और विकलोंग प्यदा हो जाते हैं दूसरी बखरी यह है यह भी दो दाथ है अब इसमें देखो रोमन नोज है इसकीन गुलबी है लेकिन गुलबी के साथ में डोट होना नहीं मारी है अब दोनों बखरी यह उमर की है लेकिन यह बखरी बच्चे देने में स्क्सम रहेगी इसको बनाउट है ना शरीर की वह लग रहे है कि कुछ है फोज में भरती जब करता है न साब उसके घृतने देखते हैं फाइरिंग गुटनो से तोड़ी होति है लेकिन गुटने जब उसके टच होता है तो उसको कि इस बगरी को लोग आराहिम्स है ले जाते हैं। लेकिन यह हमारी नेजर में कोई खास बक्री नहीं इसके शींग गुलबी वाइट फुरुग वाइट पूरी इसकीन गुलबी लेकिन इसका नाग जोने बिलकुल सीधा है इसको अमदेशी बक्री बोलता है रोमन नोज इतना होगा उतना बक्री अपने ब्रीडर पर बच्च दो सीधार करें गुलबी जोत्या कि टीश्री बार बीज़्ट वाइगी अभी प्रेगननट है है और मैं पहली बार ब्याने बड़ी बुल्सके बच्चे शेचा हुआ चलला को यह चीज है अपने ब्रीडर पर बच्चे देती है इनके बच्चे दिखा दाओ आपको यह इनके बच्चे है इस बकरी के बच्चे है इनके नीचे छोड़ के मैं आपको दिखा देता हूं कि यह दूसरी के नहीं इनके यह फुद अपने आपको दूद कियेंगे और यह बकरी सो चाट रही कितने दिन के हैं अभी है एक अप्ते के बच्चे है पहली बार भी यह दो बच्चे दिए दोनों भारा बकाईदा शक्षम है ठीक है और कान की लेंद्ध बड़िया है अब देखो बकरी का नाक में गोला ही थी मतलब नर्फेस में है तो बच्चे भी नर्फेस में आये हैं दिखाए आप कैमरे में दिखेंगे वाइट आईज के अंदर बच्चे हैं कान की लेंद्ध है पंस वेस है वाइट है सब कुछ इसमें समता है और आईट इसको शक्तिस प्यांता हूं 35 के अधिव है बगरी बगरी बिटल के मुकाबले बगरी यह यह दो पहली बार बियाने वाले बगरी अगर इस टाइब की है वह बगरी कमा के अपने को देती है एसी लोग लिजाते नहीं क्योंकि इसकी डिमांड होती है 30-40,000 तो लोग 40,000 मे पहले जो मैंने दिखा है इसी बगरी ले जाते अब उन चार बगरीयों का एक एक बच्चा आएगा उन में से मतलब चारों में से एक दो बच्चे भी मर जाएंगे और वो कमजोर शड़े गड़े से बच्चे आएंगे बता देता हूं मैं अभी आपको बताता हूं यह प् इसकी माँ यह खड़ी इसकी मां मैं अभी यह भी चारदान थ है अब वो भी चारदन थी हम इनकी यह आगई हो क्या Hawk अच्य नहों अच्छीन इसका ब्रीडर शाहिन नहीं था इसलिए यह बच्चा है सितने करोंप्म tras हां लेकिन डूखर पर बच्चा दिए जैसे बच्चे आगे फैल भी यही कारण होने का जैसे कुछ लोग तोल के बाव भी पक्री लेते हैं वह तो उनका काम ही तोल के बाव से लेंगे तो जैसे कोई बंदा वीडियो देखके फस गया विचार नहीं उसको जानकारी नहीं है बशना नहीं चाहिए नहीं बैसाब आ किसे काम होँगे और अगर यह काम याव है तो इसको मैं तोल के बाव से दूँगा जार रुपी किलो ना दूमें इस्वक्री को क्यों मेरे विच्छ को में जानुठ सी मिलती है क्यों दो पीटर बंद बांज छुटी फुटी लूली कानी खोडी जिसका थनर नहीं है मस्य ह हो गये हैं मतलब को इनको यह सी प्रोब्लम है कि वह ब्याने में कामियाब नहीं है घर पर रहने के कब इल नहीं है वह मिल जाती है तो अलके बाव से करें को है